गणतंत्र दिवस के आउसर पर मैं पुरी प्रदेश मास्यों को इरदे से बढ़ाई देता हूँ आज ही के दिन 1950 में भारत ने आजादी की अपने एक लंबी लड़ाई के उपरां वातंत्र भारत में अपना स्वयम का संविधान लगू किया था भारत का संविधान दुनिया का सबसे बड़े संविधान में से एक है और भारत के संविधान ने भारत के महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों, संविधान विदों और विशिशक्यों कि अनुसार जिस समिधान को अपने देश में लागू किया पिछले 74 वर्सों से या भारत के अंदर जाते, मर, संप्रदाय, छेत्र या नितनाम अवरोधों को पूरी तरह समाप्द करते वे अपनी कसोटी पर खरा उतरा है ये भारत के समिधान की ही महानता है कि दुनिया के अंदर आधनिक लोक तंत्र के रूप में अपने आपको स्थापित करने वाले तमाम वे देश जौपने को आज की विवस्ता के अनुसार सबसे प्रगतिसील मानते हैं उन देशों ने लंबे समय तक लिंग भेत का अधार पर मैलाओं को मतादिकार से बंचित किया था तमाम दबी कुछली परंपराओं को समाज और रास्तिकी मुख्यधारा से अलग किया था लेकिन भारत दुनिया का वा देश है जिसने समिधान लागू करने के साथ ही इस बात को भी सुनिशित किया था कि भारत के अंदर लिंक के अधार पर जाती मत मजब छेत्र के अधार पर किसी भी प्रकार का कोई भेद भाव नहीं होगा और भारत के हर वयस्क मत दाता को अपना मत अधिकार करने भारत के अंदर एक सरकार बनाने के लिए पूरा अधिकार दिया यह भारत के सम्मिधान के कारण भारत का हर नागरिक आज देश की सरकार को बनाने में उसका हिस्सेदार बना हुआ है हमारा सम्मिधान अने उपलब्धियों से भरा हुआ है और इसलिए उपलब्धियों को द्यान में रखते हैं अगर इस सम्मिधान हमें अधिकार देता है तो हमारे करतप्यों के प्रतिभी हम सब को आगरही बनाता है आधनी प्रधान मंत्री जी ने पुरे देश वास्यों का इसी बात के लिए आवहान किया है कि जब देश दोजार बाइस में अपनी आजादी का अम्परित महत्सोव मना रहा था तो संप्रित महत 100 वर्स में उन्होंने देश वासियों का आउहान क्या था कि आगामी 25 वर्स के एक प्यापक कारियोजना को ले करके हमें आगे बढ़ना होगा इन 25 वर्सों में हम कैसा भाराच चाहते हैं यह हम सब के संकल्प को जमिनी धरादर पर उतारने के 25 वर्सों में अगर हम सब अगर अपने कर्टप्टियों का इमानदारी पुर्वक निर्वहन करते हैं तो 2047 आने पर भारत दुनिया के एक विक्सित देशों की स्रिंखला में खड़ा होगा जहां पर हर भारतवासी नकेवल अपने देश और अपनी प्राचीन विरासत पर गौरव के अन्भूति कर पाएगा बलकि वहाँ अपनी वर्तमान को सुखत और सुन्दर बनाने के साथ ही अपने भोष्यकों भी उत्माही उज्ज्वल बनाने के प्रदी पूरिध है आस्वानित होगा आजादी के अमरित महत्सो वर्स में जो संकल्प था आज यह वर्स देश की समिधान को लागू करने का अमरित महत्सो है इस अमरित महत्सों वर्ष पर, जब देश का सम्मिधान मागो हूँआ था, हम सब को इस बारे में ध्यान पकना होगा, कि सम्मिधान हमारा स्रोक परी है और समिधान हमें एक ही बात के लिए अग्रही मनाता है कि हम सबका जो भी कार्य हो वा देश के लिए हो हर काम देश के नाम हो अगर हम देश के प्रती अपने इस दुनिया के सबसे प्राचीनतम राष्ट के प्रती अपने सर्धा और सम्मान के भाव को ब्यक्ति करते हैं हर ब्यक्ति, हर जाती, हर मत, हर मजब, हर संपरदाए इस देश के अंदर अपने आपको सुरक्षित महसूस करेगा आजादी का अमरित महत्सों के उपरान आज हमें भारत के समिधान को लागू करने के अमरित महत्सों वर्स में भी सेभागी बनने का उसर प्राप्त हुआ है और ये दोनों एक साथ अगर चलेंगे तो देश की समिधान की रक्सा और समिधान के अंसार अपने करतप्यों का निर्बहन करके हम लोग अपने आजादी को भी छुड़े बनाई रख सकते हैं और भारत को दुनिया की एक सबसे बड़ी ताकत की रूप में स्थापित करने में अपना योगदान दे पाएंगे मैं एक बार फिर से भारत माता के उन्महान सपूतों को जिन्होंने देश के सम्विधान को बनाने में अपना योगदान किया राश्पिता महात्मा गांधी के नित्रतों में चला आजादी का अंदुलन और आजादी के बाद जब एदेश अपने सम्विधान निर्मान की रागे वढ़ा था जो एक नाम सब के महों पर आया था सरुमानत मतिसे जिन्हों ने उस नाम का चैन किया था वह नाम था डॉक्टर राजिंदर प्रसाद जी का राजिंदर प्रसाद जी ने देश के सम्विधान को सभी स्मुधान विधों स्वतंतरता संगराम सेनानियों और विसेशक्यों के साथ मिल करके जो सरूप प्रदान करने में और उसकी पिविन्न पैटकों में अमात प्रकार के मत्भिन्नता के बबबजुद सरुआन मति बनाने का प्रियास किया और उन सभी विसेशग्यों के अमसार भारत के सम्विधान को लिफिबद्ध करके उसकी डाट तयार करके वरतमान सुरूप में देने का स्रे भारत के उसमहन सपूत बाबा साथ डप्टर भीम राउम बेट कर जैसे महापुरूसों को दिया जाता है और इन महापुरूसों ने जिस पथपरता के साथ अपने दहित्व का निर्वहन किया वहम सब के लिए उनकरने है नए सबसर पर भारत माता के उन महान सपूतों को जिनों अपना सर्वस्त देश की आजादी के लिए समर्पित किया और महान सम्मिधान विदों, स्वतंतरता संग्राम सेनानियों को इस आउसर पर नमन करते हुए पुरे प्रदेश स्वास्यों को पिछत्तर वें कड़तंतर दिवस के आउसर पर अपनी हिर्दै से बढ़ाई देता हूँ अपनी सुपकामराई देता हूँ तर लेवाज जाइजिए